कि नती में सरणंग अईयंग, धंबू में सरणंग वरंग, यहाँ पर धंब बोला गया है, बौध धंब नहीं बोला गया है, तो किसी को भी इस बात से बिचलित होने की जरूत नहीं है, कि किसी भी व्यक्ति का इस विपस्ना सिविर में जाकर धरम छूर्याता है, यह धरम प धरम के आगे हिंदू लगता है, धरम के आगे बौध लगता है, धरम के आगे मुस्लिम या जैन लगता है, तो वहाँ पर धरम गायब होयता है और केवल और केवल हिंदू, मुस्लिम, जैन, इसाई यही रहा है। पूजिय गुरू जी सतनाय गुइंका जी ने हिंदु धर्म को छोड़ दिया था लेकिन इस पात को परचारित और प्रचारित नहीं किया आया था क्योंकि इस देश के लोग जिस मान्सिक्ता के हैं जिस मान्सिक्ता में रूडियों में बंधे हुए हैं वे नहीं चाहते हैं कि पूजिय गुरुजी के मुह से ये सब्द लिख ले या उनके सिविर को अटैंड करने वाले लोगों के मुह से ये सब्द लिख ले या उन केंद जो लोग काम कर रहे हैं वे लोग हिने की कोई भी पूनिमा और कोई भी हमावस्या और कोई भी अस्तमी खाली नहीं याती थी। इन चारो दिन मेरे पिता उपूसत का अबरत रखा करते थे और हर रोज बड़ी कटरता से सुभए सुभए बंदना करकर ही अपने काम पर जाया करते थे और जब वे उपूसत रखा करते थे तो लगभग उनकी जो पूजा पाठ की जो चर्या थी वह एक घंटे चला करती थी आपको जानकर यह बड़ा ही आश्चर्य होगा कि बच्पन में पुरू जी क्रस्न के परमभग थे क्रस्न जी में उनकी बहुत दिश्चा थे जैभीम नमो गुद्धय साथियो साथियो मैं आज एक ऐसी महान सक्षित के बारे में चर्चा करूँगा जिनका आज जनम दिन है और जिन्होंने भारत की उस्वानिम एतिहासिक विरासत के भीतर अपना महतपून योगदान दिया यह महतपून योगदान बुद्ध के बाद असोक के द्वारा दिये गई योगदान और असोक के बाद परमपूजय बाबासर द्विम्राव अमबेड करके योगदान से किसी भी रूप में कम नहीं है साथियो अगर मन की बात कही जाए परधान मंत्री जी हमारे अक्सर मन की बात करते हैं लेकिन उसमें बनावटी पन बहुत जादा होता है मन को साधना बिलकुल भी नहीं होता है बलकि मन को विखंडित करके चारो दिसाओं में लालच और स्वार्थ की पराकास्था उनके मन की बात में होती है लेकिन भारत के एक सपूत हाला कि इस सपूत का जर्म भारत के अंदर नहीं हुआ लेकिन उनके जो पूर्वस थे वे भारत से थे और भारत से वे व्यपार करने के लिए बर्मा में गए और बर्मा में जाकर इस्थापित हो गए और एक बहुत बड़े व्यपारी घराने के रूप में वे इस संसार में जाने गए जिहां साथियो मैं बात कर रहा हूँ गुरुजी सत्नरायन गुएंका जी की जिनका जन 30 जरवरी 1924 को हुआ और आज उस महानसक्सियत का परिनिर्मान दिवस है जिहां साथियो 29 सितंबर 2013 को यह महानसक्सियत हमारे बीच में अपने महानतम कारे को छोड़ कर हमारे लिए प्रासत के रूप में परोश कर इस संसार से सदा सदा के लिए चली गई साथियो इस महानसक्सियत का जो अमूल्य अतुल्य योगदान भारत की ब्रासत में रहा वह है भारत के लोगों को उनके मन पर नेंत्रण इस्थापित करने के लिए प्रेरीत और उनका उत्सह वर्धन करना साथियो यह कार्य कोई असान कार्य नहीं है हम जानते हैं कि आज भारत के लोग मन के भैकावे में मन के आनंद में इतने लिप्त हैं कि वे तमाम तरहे के जो उनके कार्य है बहुत जुरूरी कार्य है या फिर उनके जो महंतम लक्षे हैं उनको भी छोड़ कर वे अपने मन क आनुरूप उस आनन्द को भोगने में लगे हुए हैं सातियों जहां भारत के अंदर एक ऐसी संस्कृति है जो की लोगों को उनकी भावनाओं के अनुसार उनकी भावनाओं को भड़का कर या कहें गुम्रहा करके उनको एक ऐसा जीवन जीने के लिए प्रेड़ करती है जो भोग विलाश से भरपूर जीवन है सातियो हाँ मैं बात कर रहा हूँ उस हिंदू संस्कृति की हिंदू संस्कृति में जहां भजन, कीर्टन और भक्ति ये सभी अगर हम देखें जाजें, पर्खें तो इसमें व्यक्ति को सिर्फ उसके मन को किसी ना किसी चीज से जोड दिया आता है और उसके प्रती प्रेम पैदा किया आता है उसके प्रती सरद्धा पैदा किया आती है जबकि वहां से उसके जीवन के लिए जरूरी बातें जरूरी तत्व बिलकुल भी निकल कर नहीं आते हैं शातियो ऐसी विपरीत प्रस्तितियों में और ऐसी विपरीत संस्कृति के विरुद्ध एक समता मूलक संस्कृति की स्थापना करना उसकी सुरुवात करना ऐसे महंतम कारे को करने वाले पूजय गुरु जी सत नरायन गुएंका जी जिनका आज परिनिर्वान दिवस है तो उ थागत बुद्ध ने धंपद में कहा कि मनो पबंगमा धंवा मनो सेठ्था मनो मया मनसा चैपद उठेन भासती वा करोती वा तो नंग दुखमन वेती चक्कंगे वहतु पदंग। पद में तथागत बुद्ध मन पर नियंतरन करने पर जोर देते हैं। दुखी है तो आपके जीवन में बुरे परिणाम आयेंगे। सातियों इसके अलावा तथागत बुद्ध ने मन को ही नियंतरन करने पर पूरे धंपद में जोर दिया है। और इसके लिए मन पर नियंतर स्थापित करने के लिए बुद्ध ने जोर क्यों दिया। इसको इस गाथा में बुद्ध ने कहा कि फंदनंग चपलंग चितंग दुरखंग दुनिवार्यंग उजुंग करोती मेधा भी उसकारोवय तेजनंग। इसका मतलब यह है कि जो मन है यानि मन को चित कहा चित जो है चंचल है चपल है दुरख्य है दुरख्य है मतलब कि इसकी रक्षा बड़ी मुश्किल से होती है और हमने देखा भी है कि हमारा मन बहुत डावाडाल होता है बहुत चंचल होता है अभी एक पल यहां तो दूश में कोई भी मानतमकारे कर सकता है साथियो बुद्ध ने चित के बारे में यहां तक कह डाला कि चित को मेधावी पुरूस उसी प्रकार सिधा करते हैं यानि नियंतर करते हैं उस पर जिस प्रकार से की बान ब्राने वाला बान को सिधा करता है साथियो मैं आप से एक प्रसंद पूछता हूँ कि चित पर काम करने वाले आपने कितने लोग देखे हैं चित पर काम करने वाले लोग की संख्या के मैं बात कर रहा हूँ मैं इस संख्या के इतर दूसरी बात पूछूं कि कितने लोग ऐसे हैं पूरे संसार में जो यह जानते हैं कि उनके चित के कारण उनके जीवन में दुस्परणाम आ रहे हैं या जो भी दुस्परणाम उनके जीवन में आ रहे हैं वह उनके चित की इस्थी के कारण है साथियों लोग अभी तो यह जानते भी नहीं है कि चित के कारण या चित की गलत अवस्था के कारण उनके जीवन में दुस्पढ़ा मा रहे हैं सोचिए कितनी बड़ी बिहोसी में यह संसार के लोग जीते जा रहे हैं लिकन उन्हें अभी आभास तक नहीं है इसी महांतम कारे को लोगों को यही बात बताने के लिए इस महांसक्सियत पूजनिय गुरू सत्नराइग गुएंका जी ने भारत के अंदर आकर ऐसी अलग जगाई इतना कठिन प्रियास किया कि आज पूरे भारत में लगभग हर राज्य में उनके विपसना केंद्र खुले ह और आज वहां पर हजारों और लाखों की संख्या में लोग जाकर अपने चित्य को सफलता पूरवत साधने का कारे करते हैं साथियो थोड़ा सा परिचय पूजने गुरू सत्नाइग गुएंका जी का बनता है आखिर उनकी सुरुवाद कैसे हुई वो बचपन में क्या करते थे उनके परिवार की दसा कैसे थी उनके परिवार की धार्मी की स्तिति कैसे थी और कैसे एकदम से वो जै बुद्ध की तरफ मुड़ गए सातियों जो पूजय गुरू जी सत्नाइग गुएंका जी का परिवार था वो एक हिंदू सनातनी परिवार था भारत से गया था भारत के गुजरात परदेश से गया था और गुजरात परदेश में जानते हैं कि जायतर लोग बनिया यानि व्यपार का कारे करते हैं और व् भारत के एक हिंदू सनातनी, कट्टर हिंदू सनातनी, खाली हिंदू सनातनी कहने से कामनी चलेगा, बलकि कट्टर हिंदू सनातनी परिवार था, और बर्मा में जाकर इस परिवार ने सफलता पूर्वक अपने व्यापार को इस्थापित किया, बलकि इस्थापित नहीं किया वर्मा के उच्छ घरानों में सामिल हो गया और साथियों आपको जानकर यह बड़ा ही आश्चर्य होगा कि बच्पन में सतनारैन गुरू जी क्रिस्न के परमभग थे क्रिस्न जी में उनकी बहुत दिल्चस्पी थी लेकिन साथियों हुआ यूँ कि जियों जियों सतनारैन गुरू जी बढ़ते गए और अपने व्यापार को समहलने की जुमिदारी उनके पर आई तो अपने व्यापार को उन्होंने बड़ी सफलता पूरवक समहला और उसको बहुत जादा उन्नत्ति परदान की लेकिन साथियों हम जानते हैं कि व्यापारी वर्ग के दिमाग में व्यापार को लेकर नाना प्रकार की चिंताएं व्यापत होती है इन्ही चिंताओं के कारण पुजय गुरू जी सतनाय गुइंका जी को माइगरीन की सिकायत होने लगी साथ यो माइगरीन की सिकायत ऐसी होती है जिसको अगर मैं व्याख्य करके आपको समझाना चाहूं यह एक प्रकार का सरदर्ध है जो की निरंतर होता रहता है जब गुरुजी को यह सिकायत हुई तो उन्होंने अपने डॉक्टर से संपर किया और डॉक्टर उन्हें मॉर्फिन के इंजेक्शन देने लगा मॉर्फिन का इंजेक्शन देते देते डॉक्टर ने गुरुजी को यह बताया कि अब आपको इस मॉर्फिन के इंजेक्शन की आदत पढ़ जाएगी लट लग जाएगी जब गुरुजी को यह पता लगा कि उन्हें मॉर्फिन के इंजेक्शन की लट पर जाएगी तो वे सचेत हो गए उन्हें इस बात के लिए काफी दुख हुआ और उन्होंने इस बात के लिए प्रयास किया कि किसी भी प्रकार से इस मॉर्फीन के इंजेक्शन से उनको छुटकारा मिल सके साथी ओं मॉर्फीन के इंजेक्शन से छुटकारा पाने के लिए उन्होंने अपने देश बर्मा के तमाम बड़े-बड़े डॉक्टर संपर्ग किया लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिली अपने देश के डॉक्टरों के पास जाकर ही संपर्ग नहीं किया बलकि पूरी दुनिया में बिर्टेन, जर्मनी, अमेरिका हर देश से जहां भी उन्हें लगा कि यहां पर अच्छी चिकित्सा पंदती है या यहां के डॉक्टर विश्विश्टरियें है उन्होंने हर एक डॉक्टर के पास जाकर संपर्ग साधा और बहुत सारा धन भी इस विमारी पे खर्च किया लेकिन उनको माईग्रेन से चुटकारा नहीं मिला लेकिन साथियो तब उन्हें एक ऐसे व्यक्ती ने सलहा दी जो की बर्मा की जो सुप्रीम कोट है उसका नियाधीस था और उनसे काफी संपर्ग था गुरुजी का सुप्रीम कोट के इस नियाधीस ने गुरुजी को यह सलहा दी कि विपस्ना के गुरु सयाजी उबा खिन से आप मिलें वे आपकी इस बारे में काफी मदद कर सकते हैं साथियो वे उनकी सलहा मान कर जब सयाजी उबा खिन से मिले तो नोंने देखा कि वे एक बौध धार्मिक गुरु थे और उनसे मिल तो लिए उनके मन में एक चिंता व्यापत हो गई कि वे कहीं उनका धर्म परिवर्तन ना करते हैं कहीं वे हिंदू से बौध न बन जाएं लेकिन साथियो जब उन्होंने यह चिंता सयाजी उबा खिन के सामने जाहिर की तो सयाजी उबा खिन ने उन्हें सात्वना दी और यह कहा कि धर्म का किसी भी संपरदाय से कोई लिना देना नहीं है मैं तुमारे धर्म में बिलकुल भी किसी भी परकार का कोई भी परिवर्तन नहीं करूँगा बहुत धरम में किसी भी प्रकार के करम कांड के लिए कोई जगह नहीं है और आपको किसी भी प्रकार की अपनी पदित्ती को छोड़ कर किसी भी प्रकार की दूसरी पदित्ती को नहीं अपनाना पड़ेगा जब यह बात पता लगी तो संकोच बस क्योंकि अभी भी उनके बीतर संदे था और संकोच बस ही उन्होंने वह कैम्प जो दस दिन का कैम्प लगा करता था विपसना सिवर का उसमें सामिल हुए और उस दस दिन के कैम्प में उनको बड़ी रहात मिली और जब उन्हें रहात म उस दस दिन के कैम्प के बाद गुरू जी ने यह नने किया कि अब मैं इस विपसना विधी को अच्छी तरह से सीख कर इसका परचार पसार भी करूंगा साथियों आपको जानकर यह बड़ा आसर्य होगा कि एक कट्टर हिंदू सनातनी परिवार ने जब यह जाना कि गुरू जी एक बहुत धरम गुरू के पास गए हैं तब उनके परिवार ने ही नहीं बलकि उनके पूरे समुदाये ने बहुत बड़े इस तरह पर व्रोध किया और उन्हें कहा कि आप जो एधरम परिवर्तन कर रहे हैं आपका धरम भ्रहश हो जागा नना प्रकार की बात है उनके समाज में होने लगी लेकिन साथियों इन सब ब्रोधों का सामना करते हुए गुरू जी ने लगातार 14 वरस तक निरंतर ये विपसना विधी को सीखा और और अच्छी तरह से सीखने के बाद सयाजी बा उखिन ने उन्हें बताया कि धाई हजार वरस बाद बुद्ध के देश में जहां से की बौध धम बिलकुल लुप्त हो गया है समाप्त प्राय हो गया है वहाँ पर यह पुनहे जाएगा इस प्रकार की भविस्वानी किसी न के गुरुजी सयाजी उबा खिन जी ने उन्हें यह बताया कि अब यह समय आ गया है और आपको यह विद्ध्या भारत में पुनहें लेकर जानी है और आपको इसके लिए जितने भी कस्ट हैं वो उठाने पड़ेंगे साथियो वहां से यह विद्ध्या लेकर गुरुजी भारत आये और भारत में आकर उन्होंने छोटे से इस तर पर यह विद्ध्या देना शुरू की साथियो इसके बारे में पूरी जानकारी आपको विपस्टिना केंद्र जाकर जब आप विपस्टिना सिविर करेंगे तो उसमें अच्छी तरह से और अच्छी तरह से जी बहुत धम्में परिवर्तित हो गए जिस प्रकार से वे हिंदु धरम में एक कटर सनातनी हिंदु थे उसी प्रकार जब वे बहुत धम्में परुजित हुए तो वे एक कटर बौध के रूप में जाने गए साथियों उनके बहुत धम्में जो कटरता थी वो वैसी कटरता थी जैसे की हिंदु धरम में जिस प्रकार से हिंदु धरम के जो करमकांड थे उनको पूरा करते थे उसी प्रकार से बहुत धरम में जितनी भी विधियां बताए गई जो भी बातें करमकांड के बातें करने का कार्य करते हैं वहीं पर हिंदू करम कांडों में जीवन की सुधता से कोई लेना देना नहीं है सात्यों महिने की कोई भी पूनिमा और कोई भी अमावस्या और कोई भी अस्टमी खाली नहीं जाती थी इन चारों दिन मेरे पिता उपूसत का अबरत रखा करते थे और हर रोज बड़ी कटरता से सुबह सुबह बंदना करकर ही अपने काम पर जाय करते थे और जब वे उपोसत रखा करते थे तो लगभग उनकी जो पूजा पाठ की जो चर्या थी वह एक घंटे चला करती थी सातियों हमारे जीवन में यह बहुती एक विशेज घट्डा थी जिसको हमने अपने आखों से देखा हमने उस विवार को देखा लेकिन आज वो चर्या मुझे अपने बहुत परिवारों में कहीं भी देखने को नहीं मिलती है मैंने अपने जीवन में बहुत धरम की पद्धिती को देखा बहुत धरम का नाम सुना और बुद्ध के बारे में भी सुना लेकिन साथियो बुद्ध के धम के गूड ज्यान से अभी तक मैं बन चित था, प्रज्या से पूरी तरह से बन चित था, प्रज्या क्या होती है, साधना क्या होती है, या फिर कहें कि सील, समाधी, ये क्या है, इसको मैं बिल्कुल भी नहीं जानता था, मोटे मोटे इस्तर प किया तो मुझे उसके गूड रहस्यों का पता लगना शुरू हुआ उसके बाद मेरा अध्यान और भी बारिक उता गया और कई बातों पर मुझे रुकावाट पैदा हुई मुझे असहस्ता पैदा हुई क्योंकि उनके बारे में कोई भी व्यक्ति अच्छी तरह से समझा नह बीच में मैंने दिल्ली यूनिवस्टी में बुधिस्ट स्टडीज में एड्मिशन लिया और वहां पर बहुत धमके अध्यान के लिए मैंने काफी पर्यास किया लेकिन इसी दोरान क्योंकि करोना का काल सुरू हो गया करोना जो संकर्मन है करोना की जो बिमारी है उसने प्रोफेसर है उनमें मुझे सबसे अधिक पसंद है वह है सतेंद्र नात पांडे जी मैं उनकी बड़ी इज़त करता हूँ मेरी उनके अंदर बड़ी सरद्धा है मेरी सरद्धा और मेरी उनके लिए इज़त इस बात में नहीं है कि वे मेरी गुरू है बलकि इस बात में है कि बहुत धरम के सधानतों का उने गूर अध्यन किया है और अच्छी तरह से समझाने में सफल हैं लेकिन साथियो एक चीज जो कि मुझे यहां भी समझ में नहीं आ सकी वह थी संखार संखार का अर्थ मुझे समझ में ही नहीं आ रहा था संखार यानि संखार का जीवन में क्या महतुब है यह कैसे काम करता है मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा था मैं दिन रात इसके बारे में सोचता था बहुत से वीडियो देखता था यहां तक कि मैंने पुझे गवेंका जी के वीडियो भी देखे और उनके वीडियो छोटे छोटे थे, क्लिप थे, छोटे छोटे उनको मैं देखकर काफी समझने का प्रयाज किया उन्हें काफी दोराया, उन्हें काफी याद भी किया मैंने लेकिन मुझे यह समझ में नहीं आ रहा था साथियों इसके अतिरिक्त, जम मैंने अपना MA Studies का अध्यान शुरू किया, तो वहां मैंने काफी चीजों को बहतरीन तरीके से समझा और वहां से मुझे प्रज्या का अनुभव होने लगा और मेरे भीतर से कुछ ऐसी बाते निकलने लगी जो बिलकुल नहीं थी, उन्हीं बातों के माध्यम से और उन बातों को लेकर अभी अगस्त में अगस्त 2021 में एक विपरसना का सिवीर करने का मौका मिला और जब मैंने यह विपरसना का सिवीर किया तो इसके तीन दिन तक तो आना पान ही कराया लेकिन चौते दिन मुझे अपार प्रसनता हुई क्योंकि जो ग्यान मैं यहां से लेकर गया था उस ग्यान की कडियां उस ग्यान से जुनी और वहां जो संका थी जिस बात का अर्थ में समझ में नहीं आ रहा था वो इतनी अच्छी तरीके से इतनी आसानी से समझ में आ गया कि अब मेरे मन में चित्त की स्थी को लेकर संसकार को लेकर किसी भी प्रकार की संका नहीं रह गई है साथियो मेरे जीवन में यह प्रमुख देन पुज्य गुरू सतनरायन गोइंका जी की है और इसके लिए मैं उनका स्थाइब किर्टक गयर होंगा साथियो सबसे महतपून बात यह है कि आज पुज्य गुरू जी सतनायन गोइंका जी के द्वारा इस्थापित किये गए सिविरों में किसी भी एक विशेश वर्क के या किसी भी एक विशेश संपरदाय के या किसी भी विशेश जाती के लोगों का ही वहाँ पर विपस्ना सिवर नहीं होता है बलकि ये विपस्ना सिवर हर जाती हर वर्क हर धर्म के लिए खुले हुए है और ये खाली सधानतिक रूप में नहीं है कि मैं अपने मुह से कह रहा हूँ जैसा हम अक्सर बोलते हैं हिंदू लोग बोलते हैं अपने सिधानतों में कि हमारे भीतर कोई भेदवाव नहीं है हमारे लिए सभी लोग वो हैं लेकिन सिधानतों के जब इंपलिमेंट किया आता है जब विवार में उनको देखा जाता है तो पता लगता है कि ये तो दूसित मान स्कता से गरसित हैं और ये अपने संपरदाय, अपने वर्क के लोगों का हिच आते हैं और दूसरे संपरदायों से घिना करते हैं लेकिन साथियो आपको पुझे गुरुजी के द्वारा इस्थापित के सिवरों में जाकर यह देखने का मौका मिलेगा कि यहाँ पर वास्तव में हर संपरदाय, हर धर्म, हर जाती के लोग आते हैं और वे इस विपस्तना साधना को सीख कर बहुत ही लाव उठाते हैं लेकिन साथियो सबसे बड़ा सोचनी बिस है यह है कि यह लोग जो जाकर विपस्तना विधी का लाव उठाते हैं यह लोग प्रग्या से रहीत होते हैं प्रग्या है अपने भीतर का ज्यान जो अपने से किसी भी बात को समझ कर उसका विशलिशन कर सके उसको अच्छी तरह से जान सके उसकी गंभीरता को पैचान सके लेकिन साथियो दस दिन के कैम्प के बाद भी यदि कोई व्यक्ति ये प्रसंद करता है कि क्या सत्नारायन गोइंका जी ने हिंदु धरम छोड़ दिया था तो साथियो मुझे यहाँ पर उन लोगों की बुद्धी पर एक प्रसंद च सारवे से लेकर साड़े च्छे वजे तक जो विपसना होती है उसमें अंतिम आदा घंटे में पूजनिय गुरु जी जो बोलते हैं जो कहते हैं उसमें बड़ा सार है उसमें इस बात का जवाब है कि क्या पूजनिय गुरु जी सतनाय गोइंका जी ने हिंदु धरम को क्या आयाता कि कि इस देश के लोग जिस माझसिक्ता के है जिस मानसिक्ता में रोडियों में बंधे हुए हैं वे नहीं चाहते है कि पूज्य गुरु जी के मुह से यह सब्द लिख ले या उनके सिविल को अंतिम करने वाले के लिए या उन केंद्रों में जो लोग काम कर रहे हैं वे लोग इस बात को कहें और वास्तम में यह बात कहना बिल्कुल गलत है कि क्या उन्होंने हिंदु धरम को छोड़ दिया था साथियों उन्होंने धरम को नहीं छोड़ा सिर्फ हिंदु को छोड़ा पुझे गुरुजी इस बात को अच्छे तरह समझाते हैं कि धरम सनातन है धरम सारवजनीन है धरम सर्वकालिक है लेकिन जैसे ही धरम के आगे हिंदू लगता है धरम के आगे बौध लगता है धरम के आगे मुसलिम या जैन लगता है तो वहाँ पर धरम गायब होयता है और क हिंदू, मुस्लिम, जैन, इसाई यही रहाता है तो सातियों यह बात इसपस्ट रूप से गुरुजी जो सुभह की साधना होती है उसमें जो लगभग आदा घंटे का जो उनका जो वह बोलते हैं उसमें वह इसपस्ट रूप से कहते हैं तो सातियों इन बातों का मतलब यह है कि मेरी केवल और केवल बुद्ध की ही सर्ण है बुद्ध के सिवाए कोई अन्यसर्ण नहीं है इसी प्रकार केवल और केवल धम की सर्ण है धम के सिवाए कोई अन्यसर्ण नहीं है केवल और केवल संग की सर्ण है और संग के सिवाए कोई अन्यसर्ण नहीं है सातियों क्योंकि यह बात गुरुजी पाली में बोलते हैं इसलिए लोग इस बात को समझ नहीं पाते इसमें से सिर्फ हिंदु को छोड़ा और धरम को ग्रहन कर लिया, धरम हर किसी व्यक्ति के लिए है, जैसा कि दूसरी बात कहते हैं कि नती में सरणंग अईयंग, धंबू में सरणंग वरंग, यहाँ पर धंब बोला गया है, बौद धंब नहीं बोला गया है, तो किसी को भी इस बात से बिचलित होने की जरूत नहीं है कि किसी भी व्यक्ति का इस विपस्थना सिवर में जाकर धरम चूर आता है या धरम परवर्तन हो आता है बलकि वह सच्चे धरम को जान लेता है बलकि उससे हिंदू, मुसल्मान और जैन, बौध ये चूरता है और सिर्फ और कल्यार कारक है और धम ही उसका कल्यार कर सकता है तो मैं अपनी इन ही बातों के साथ अपनी बात को समाप्त करता हूं और आज पूझे गुरुजी सतनायान गुएंका जी का परिनिर्मार दिवस है जो भी मुख्य तिथिया कि सीवी महानपुरुष के जीवन में होती है तो उसको समझ सके है और मैंने जो गुरुजी के जीवन चरित्र से पिरिना ली है वह यह है कि मुझे भी उनकी भाती सिर्फ और सिर्फ धम का प्रचार और प्रसार अपने भारत देश में और मौका मले तो विदेशों में भी जाकर करना है और मैं इस बात के लिए प्रतिवद हूँ संकल्पित हूँ और मैं इसे कर करें रहूंगा जै भी नमो गुद्धाय साथियो